मार्केट के अंदर लोग पूछते हैं कि यार अच्छी स्मार्ट वॉचेस क्यों देखने को नहीं मिलती, क्योंकि यहाँ पे ज्यादातर वॉचेस जो 99% मिलती है मार्केट में सबके अंदर वही RTOS चलता है, चाहे हजार रुपए से दस हजार रुपए तक बात कर ले। वही बात करें मार्केट में जो Wear OS होता है वो काफी ज्यादा महंगा आता है। एप्पल का watchOS तो यार एप्पल के साथ ही एप्पल वॉच में देखने को मिलता है और वो वॉचेस सिर्फ आईफोन के साथ ही कंपेटेबल होती है, लेकिन उसकी जो सस्ती क्लोन वाली घड़ी होती है वो तो हजार पंद्रह सौ ही देखने को मिल जाती है। लेकिन इसी के साथ ही एक और खास वॉच है जो कि होती है आपकी Android की स्मार्ट वॉच। देखा तो कुछ साल पहले Android वॉचेस मार्केट में आई थी जिसके अंदर Android ऑपरेटिंग सिस्टम चलता था। इवन पिछले साल भी फायरबोल्ट जैसी कंपनी ने अपनी Android पावर्ड वॉच निकाली थी, जो कि ऐसा लगता था एक बड़े मोबाइल फोन को छोटे से स्क्रीन पे यहाँ पे आपने घड़ी में लगा दिया। लेकिन इन वॉचेस के साथ एक फंडामेंटल प्रॉब्लम थी, देखने सुनने में तो अच्छा लगता है कि Android आपका वॉचेस के अंदर चल रहा है, लेकिन सच बात है कि यहाँ पे कोई performance अच्छी देखने को नहीं मिलती, लैग करती थी, गर्म होती थी, यहाँ तक कि सेंसर्स भी ढंग से काम नहीं करते थे। और तो और सबसे बड़ी प्रॉब्लम, एक दिन से भी कम इनकी battery life चलती थी। और ना इवन सिम कार्ड स्लॉट भी होता था इन वॉचेस के अंदर कि सिम कार्ड भी लगा लो, कॉलिंग भी कर दो, लेकिन इतनी सारी चीजें बना के प्रोडक्ट की क्वालिटी बहुत ज्यादा इंफीरियर कर दी थी। जिसका एग्जाम्पल बताऊं क्या हुआ, मार्केट से धीरे धीरे यहाँ पे जो कंपनीज है वो आउट होती चली गई और यहाँ पे जो इन वॉचेस का ट्रेंड था वो भी बिल्कुल खत्म हो गया। यानी कि Android वॉचेस आपको बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलती। हालांकि मार्केट में अभी भी Wear OS वाली कैटेगरी अभी भी जिंदा है, जिसके अंदर मोस्टली वॉचेस जो यहाँ मिलती है वो आपको सैमसंग जैसी कंपनी की तरफ से देखने को मिलती है। लेकिन सैमसंग जैसी कंपनी के साथ एक छोटा सा इशू है, कंपनीज की जो नई वॉचेस आती है वो बहुत ज्यादा महंगी होती है और जो पुरानी वॉचेस आती है वो कभी जाके डिस्काउंट वगैरह में आपको सस्ती देखने को मिलती है, लेकिन वो एक से दो साल पुराने मॉडल्स ही होते हैं। लेकिन फिर भी Wear OS को लेना पसंद करते हैं। Wear OS का मतलब ये कि जैसे गूगल ने Android बनाया वैसे गूगल ने Android से ही Wear OS बनाया, जो कि थोड़ा लाइट वेट रहा है, वॉचेस के लिए डिजाइन रहा है, उसका यूआई एनिमेशन सब वॉचेस के हिसाब से रहा है। यहाँ तक कि Wear OS का प्ले स्टोर भी डिफरेंट रहता है और वहां पे एप्स भी Wear OS के लिए डिफरेंट रहती है और एक स्पेशल OS स्मार्ट वॉचेस के लिए बना दिया गया। लेकिन आज भी मार्केट के अंदर Wear OS पावर्ड जो वॉचेस होती है बहुत ही कम देखने को मिलती है और उसके पीछे का रीजन ये है कि Wear OS को मांगती है क्वालिटी, यानी कि अगर क्वालिटी प्रोडक्ट अगर यहाँ पर है तभी Wear OS का लाइसेंस मिलता है, एल्स नहीं लाइसेंस मिलता। और इंडिया में फंडामेंटल प्रॉब्लम स्मार्ट वॉचेस वाले सेगमेंट में दर ये है कि यहाँ पे कम से कम प्राइस में आपको ज्यादा वॉचेस निकालने का ऑर्डर दिया जाता है और इसलिए हर एक कंपनी प्राइस गेम यहाँ पर खेलती रहती है, जिस कारण से क्वालिटी हेवीली कॉम्प्रोमाइज होती है, लोगों को अच्छा एक्सपीरियंस देखने को नहीं मिलता। और जो Wear OS वाली कैटेगरी वो मार्केट में राइज नहीं कर पाती, क्योंकि अगर Wear OS वाली वॉच अगर मिनिमम से मिनिमम बनानी पड़ेगी तो दस पंद्रह हजार रुपए खर्च हो जाएगा, क्योंकि आपको चिपसेट लाना पड़ेगा, अच्छा अच्छी क्वालिटी का डिस्प्ले चाहिए, आपको सारे लाइसेंसिंग लेनी पड़ेगी गूगल से, और इन सब में टाइम और मनी ज्यादा लगेगा। और ज्यादातर कंपनीज इस डायरेक्शन मूव करने की बजाय एक शॉर्टकट पकड़ती है और सस्ते में कंपोनेंट्स उठा के इंडिया में ही असेंबल कर देती है वॉचेस को, जो कि मोस्टली RTOS पे चलती है। RTOS के बारे में सिंपल सी बात है कि आप उसके अंदर कोई एप्स इंस्टॉल नहीं कर सकते, जो एप्स यहाँ पे दी जा रही है आप उन्हें यूज करोगे। और बेसिक फंडामेंटल यूटिलिटी इधर ये रहती है कि आपकी फिटनेस ट्रैकिंग करेगा, आपको टाइम बताएगा और थोड़ी बहुत फालतू की चीजें आप नोटिफिकेशन वगैरह कर लोगे। यहाँ तक कि कुछ वॉचेस ने चैट जीपीटी का भी इंटीग्रेशन करके दिया था, लेकिन बेसिकली ये बात ये थी कि वो मोबाइल फोन से कनेक्टेड है और मोबाइल फोन में चैट जीपीटी का यहाँ पे लॉगिन वगैरह होना चाहिए आपके मोबाइल फोन में, तभी जाके चैट जीपीटी एआई यहाँ पे काम करेगी। बेसिकली यहाँ पे वॉच के अंदर कुछ भी नहीं हो रहा था, सारी की सारी चीजें जो फैच की जा रही थी मोबाइल फोन से। लेकिन इंडिया के जो वॉच मार्केट होता है ना, उसमें डिफरेंस बहुत ज्यादा आ गया। पिछले कुछ समय से अगर देखूं तो लगातार जो स्मार्ट वॉच वाली जो कंपनी जो लीड किया करती है वो धीरे धीरे मार्केट को लूज कर रही है और इवन जो स्मार्ट वॉच वाला मार्केट होता है धीरे धीरे छोटा होता चले जा रहा है। और इसके बारे में पहले भी मैंने बताया कि जो लोगों की जो एक्सपेक्टेशन रहती है वॉचेस से वो पहले बहुत ज्यादा हाई थी। पहले लोग फिटनेस बैंड से कैटेगरी शुरू हुई थी कि लोगों को फिटनेस बैंड चाहिए और हाथ में फिटनेस बैंड पहन के लोग उसको अपने तरीके से यूज करते थे। फिर क्या हुआ, 2020 में जब पेंडेमिक शुरू हुआ तो यहाँ पे SpO2 sense of fitness के प्रति लोगों की रुचि काफी ज्यादा हो गई, जिस कारण से फिटनेस बैंड कैटेगरी को ही वॉच वाला शेप दे दिया गया। यानी कि है तो फिटनेस बैंड ही, लेकिन वहां पे आपको एक स्मार्ट वॉच देखने को मिलती है। और उस स्मार्ट वॉच यानी कि सर्कुलर वाले फ्रेगमेंट में यहाँ पे उन्होंने क्या किया कि बेसिक सेंसर उन्होंने डाल दिए। उन्होंने क्या किया कि यहाँ पे स्मार्ट वॉच को एक यहाँ पे फिटनेस से रिलेटेड चीज बना दी और यहाँ पे लोगों को बेचने लगे। लेकिन बात ये हुई कि यहाँ पे मार्केट में धीरे धीरे दूसरी कंपनीज भी आती चली गई और बाकी कंपनीज ने क्या किया कि सस्ते में अपने प्रोडक्ट को बनाना शुरू कर दिया, जिनकी कीमत as low as five hundred rupees से भी शुरू हो जाती है और जाती है आपकी तीन हजार, चार हजार, पांच हजार, छह हजार तक। और इनमें डिफरेंस क्या रहता है, बेसिक किसी में डिजाइन का डिफरेंस है, किसी में डिस्प्ले का डिफरेंस है, दो चार फीचर इधर उधर हो जाती है। क्योंकि मोस्टली जो प्रोडक्ट रहते हैं वो ऑलमोस्ट नाइन्टी परसेंट जो प्रोडक्ट्स है वो फाइव थाउजेंड रुपीज के नीचे है, पांच हजार रुपए के ऊपर बहुत ही लिमिटेड प्रोडक्ट है। और लोग भी ऐसे कि एक बार इन वॉचेस को लेकर देखा और जब लोगों ने शुरुआत में वॉचेस ली तो देखने में तो वॉच अच्छी लगती है क्योंकि स्ट्रैप की क्वालिटी अच्छी है, यहाँ पे आपको बिल्ड अच्छा देखने को मिल रहा है, यहाँ पे डायल अच्छा देखने को मिल रहा है, तो बिल्ड वगैरह तो उनको ठीक ठाक देखने को मिली। लेकिन अंदर जो, जो प्रोडक्ट था जहां पे उन्होंने डिस्प्ले लगाया, चिप लगाया, बाकी सेंसर लगाया, उनकी क्वालिटी बहुत ज्यादा इंफीरियर थी। यानी कि देखने में तो ऊपर से प्रोडक्ट आपका अच्छा लग रहा है लेकिन अंदर जो मसाला डाला है वो बहुत कमजोर है, जिस कारण से लोगों की जो वॉचेज है वो एक साल में खराब होने लगी, किसकी डेढ़ साल में खराब हो गई, कुछ तो ऐसे छह महीने में खराब हो जाती वॉचेज, और कुछ वॉचेज तो ऐसे कि डब्बे से निकाली, चार दिन यूज करी, उसके बाद भी खराब हो गई। ये भी स्थिति आई यहाँ पे मार्केट में, यानी कि प्रोडक्ट की जो क्वालिटी रहती है वो बहुत ही ज्यादा इंफीरियर होती चली गई, जिससे इंपैक्ट ये पड़ा कि ओवरऑल स्मार्ट वॉच कैटेगरी जो एक टाइम पे वेरेबल को लीड करती थी वो यहाँ पे धीरे धीरे कम होने लगी, जिस कारण से कई सारी कंपनीज ने स्मार्ट वॉच वाले मार्केट से पीछे हट गए। मतलब आप लोग को याद है एक जमाने में रियलमी की वॉच आती थी, एक जमाने में शाओमी का मी बैंड अपनी कैटेगरी में टॉप पे हुआ करता था, प्रोडक्ट अच्छा था, लेकिन स्मार्ट वॉच वाले ट्रेंड के बाद वो भी यहाँ पे पीछे होते चले गए। और तो और बाकी कंपनीज भी वॉचेस वगैरह निकालने की कोशिश कर रही है लेकिन वो भी कम होते चले गए, क्योंकि फंडामेंटल ये चीज थी कि जो बजट वॉचेस थी उनका एक्सपीरियंस बहुत खराब था और हजार दो हजार रुपए खर्च करने के बाद अगर छह महीने साल भर में प्रोडक्ट खराब हो रहा, फिर आप दो ढाई हजार रुपए डाल रहे हो, तो ये चीज लोगों को सही नहीं लगी। इसके बाद मैं कई सारे ऐसे लोगों को जानता हूँ जिन्होंने या तो स्मार्ट वॉच पहनना ही बंद कर दी या फिर घूम फिर के दोबारा से अपने रेगुलर वॉच पे आ गए जो आपकी कांटों की घड़ी होती है या फिर कोई डिजिटल वॉच होती है जैसे कैसियो वगैरह की।
इन सब पे लोग आ गए। और ये चीज मैंने ऑब्जर्व करी कि लोग असली वॉचेस के ऊपर ज्यादा प्रेफर करने लगे बजाय कि स्मार्ट वॉच के ऊपर। स्मार्ट वॉच वाला एक छोटा सा माइनर ट्रेंड आया था इंडस्ट्री में, जो भी अब यहाँ पे खत्म हो गया, और उसके पीछे का रीजन ये कि प्रोडक्ट की क्वालिटीज बहुत ही ज्यादा इंफीरियर थी। लेकिन अब कहानी आती है कि फ्यूचर किस तरीके का हो सकता है। देखो फ्यूचर में मैं ये एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि कुछ लोग स्मार्ट वॉच लेना पसंद करते हैं जिनको एक अच्छी क्वालिटी का प्रोडक्ट चाहिए या फिर जिनको असलियत में फिटनेस वगैरह ट्रैकिंग वगैरह करनी है। और यहाँ पे कुछ ब्रांड ऐसे हैं जो लिटरली प्रोडक्ट सही बनाते हैं, जैसे कि अमेज फिट एक ऐसा ब्रांड है जो अच्छे प्रोडक्ट यहाँ पे कंसिस्टेंटली डिलीवर करता है और उसके अंदर एक्यूरेसी वगैरह भी रहती है। लेकिन उसके अंदर आपको कई बार आपको ऐसे एक्स्ट्राऑर्डिनरी फीचर्स देखने को नहीं मिलते, गिमिक्स देखने को नहीं मिलते, लेकिन प्रैक्टिकल होती है उनकी वॉचेस, अफोर्डेबल भी होती है। इसके बाद सैमसंग की वॉचेस के ऊपर लोग क्यों जाते हैं, क्योंकि यार सैमसंग ना अपनी वॉचेस के अंदर Wear OS पे आ गया है। भले ही सैमसंग ने अपनी स्किन लगा कर दे रहा है, लेकिन वो गूगल की जो मैंडेट होते हैं उनको फॉलो करता है और बहुत बड़ा पार्टनर है। इस वजह से चिप भी अच्छी है, टच स्क्रीन अच्छी है, फ्लूइडिटी देखने को मिलती है। उसका LTE वाला वर्जन भी मैंने यूज किया तो मुझे भी काफी अच्छा लगा कि आप वॉच के साथ कॉल उठा सकते हो। मतलब घर पे अगर आपका मोबाइल फोन चार्जिंग पे लगा, घर के बाहर चलेगा और LTE इनेबल्ड वॉच है आपके पास, तब या कहीं भी जाके मोबाइल फोन अपने घर पे सिम पे अगर कॉल आएगा तो अपनी वॉच पे आप उसे अटेंड कर सकते हो। तो इस तरीके के कुछ फीचर्स यहाँ पे उन्होंने इंप्लीमेंट करे थे और इस तरीके से वॉचेस यहाँ पे काम कर रही थी। इवन मैंने ये भी देखा कि जो वॉचेस रहती हैं इनके अंदर अपडेट्स भी आ रहे थे, फीचर्स भी बेटर हो रहे हैं, और तो और जो थर्ड पार्टी एप्लीकेशन का सपोर्ट है वो भी यहाँ पे बढ़ रहा है, क्योंकि Wear OS के लिए जो बड़े डेवलपर्स है वो एप्स भी बनाना शुरू कर दिए। लेकिन अभी भी बात है कि Wear OS का मार्केट छोटा है और कई सारी कंपनी जो Wear OS के साथ प्रोडक्ट यहाँ पे डेवलप करना चाहती है, बनाना चाहती है, वो अभी यहाँ पे नहीं बना पा रही है और वही आपको मीडिया और क्वालिटी के प्रोडक्ट दे रहे हैं। तो सिंपल सी बात है कि कोई भी कंपनी अपनी प्रोडक्ट को अगर अच्छा नहीं बनाएगी वो यहाँ पे मार्केट से आउट हो जाएगी, और जिस कंपनी ने मार्केट में अपने प्रोडक्ट के ऊपर काम करेगी, अच्छी क्वालिटी की वॉच डिलीवर करेगी, वो यहाँ पे आगे भी सर्वाइव करेगी और आगे और बढ़िया चीजें निकालेगी। ये चीज समझने की जरूरत है और यही चीज आज के समय में स्मार्ट वॉच वाली इंडस्ट्री में आपको देखने को मिलेगा कि स्मार्ट वॉच का शिपमेंट यहाँ पे धीरे धीरे डिक्रीज होता जा रहा है। इसके साथ ही मैंने एक और इंटरेस्टिंग चीज देखी इंडस्ट्री में कि अभी हाल ही में लोगों ने स्मार्ट ग्लासेस यूज करना शुरू कर दी। जैसे कि इस समय अगर मैं अगर आप ग्लासेस देखेंगे तो एक स्मार्ट एआई ग्लासेस है, लेकिन ये प्रीमियम कैटेगरी के मेटा ग्लासेस आते हैं जो रेबैन के साथ मिलाए। अब इसी का ही एक स्पिन ऑफ एक सस्ते में फायर लेंस आपको देखने को मिलता है फायर बोल्ट से, जिसकी कीमत दस हजार रुपए। लेकिन क्या लगता है क्या दस हजार रुपए में जितने अच्छे आपको मेटा ग्लासेस देखने को मिलते हैं, क्या वैसी क्वालिटी आपको देखने को मिलेगी? इन द एंड प्रोडक्ट को सस्ते बनाने से बेटर है प्रोडक्ट को अच्छा बनाओ। अगर आप अच्छा प्रोडक्ट बनाओगे तभी यहाँ पे मार्केट में सक्सेसफुल हो जाओगे। और इसी वजह से आपकी Android जो वॉचेस रहती है ना वो मार्केट में नहीं चल पा रही, क्योंकि प्रोडक्ट की क्वालिटी खराब थी। और अभी हम एक ट्रांजिशन पीरियड देख रहे हैं स्मार्ट वॉचेस के अंदर, जिसके अंदर जितनी भी खराब और पुअर क्वालिटी के ब्रांड या पुअर क्वालिटी वॉचेस होती है धीरे धीरे मार्केट में उनका शिपमेंट और वॉल्यूम कम होता जाएगा उनको बेचने में और दिक्कत आएगी और धीरे धीरे एक एक करके मार्केट से ब्रांड्स आउट होना शुरू हो जाएंगे और उसके बाद जो ब्रांड मार्केट में बचे रह जाएंगे वो यहाँ पे बेटर प्रोडक्ट और बेटर क्वालिटी की चीजें निकालेंगे जिसे शायद लोग भी यूज करना पसंद करें। तो हाँ यार, एक छोटी सी चीज है जो कि स्मार्ट वॉच वाली कैटेगरी में हो रहा है, लेकिन अभी भी मेरी एक एक्सपेक्टेशन है कि कई कंपनीज यहाँ पे Wear OS के ऊपर और ज्यादा काम करो, Wear OS पावर्ड वॉचेस आपको और ज्यादा देखने को मिले, क्योंकि ये एक ऐसी कैटेगरी अभी भी आपको ज्यादा पॉपुलर देखने को नहीं मिलती है। और इसके अंदर गूगल को ही दोष दिया जाता है कि गूगल इतनी आसानी से लाइसेंस नहीं देता और बहुत सारी रिस्ट्रिक्शंस है और हार्डवेयर की भी रिक्वायरमेंट है, और अगर वो सारी रिक्वायरमेंट अगर कोई कंपनी यहाँ पे फुलफिल कर दे तो स्मार्ट वॉच वाली कैटेगरी में बहुत अच्छे तरीके से राइज कर सकती है। देखते हैं आने वाले फ्यूचर में क्या रहता है, किस तरीके से काम होता है। आप लोगों का Android की वॉचेस, Wear OS वॉचेस या RTOS वाली वॉचेस साथ कैसा एक्सपीरियंस रहा नीचे कमेंट बताओ, और वीडियो में अगर कुछ भी नया सीखा है तो चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you बने रहने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Good bye.